मेरा एक सपना है थर्ण में शिम्रा जाने का सुना है वह थर्ण में बहुत वरफ होती है बहुत बचकाना सपना है ना सपना ही क्या मेरी तो पुरी सिंदगी ही बचकानी है यही तो ओतार है मेरे साथ जो आता है वो बस कुछल कर चले जाता है पर अब ऐसा नहीं होगा महर वार का पलट वार करूगी हर बात का हिसाब होगा जैसे को तैसा मिलेगा प्लिन नाफ जपकर्डू ठापरू नाफ कर्डू नाफ कर्दू कर्डू झाप झाप अतीत की हर कड़वी याद मिटाई जा सकती है लेकिन बच्पन हमारी यादों का वो पन्ना है जिस पर लिखा हर किस्सा आसानी से नहीं मिटता और जब बच्पन का कोरा कागज अपराद की स्याही से रंग दिया जाता है तो जिन्दगी का हर रंग उस अतीत में धूमिल हो जाता है तीस दिन तीस केसिस की श्रंखला में आज इस केस पर अपनी राय रखेंगे जाने माने रिपोर्टर साहिल जोशी नमस्कार मैं हूँ साहिल जोशी क्राइब पेट्रोल सतर्क में एक बार फिर में लेकर आया हूँ कुछ ऐसे अंदेखे और अंसुने केसिस तो मुझे लगता है कि आपको देखना बेहत ज़रूरी है हमारी हेल्थ हमारे लिए सबसे बड़ी प्राथमिक्ता होती है कहा जाता है कि हमारा रुपया पैसा चुराए जा सकता है लेकिन क्या कोई हमारी हेल्थ चुरा सकता है शायद चुरा सकता है यकीन करना मुश्किल है लेकिन क्रिमिनल्स अपनी पे उतर आए तो कुछ भी हो सकता है ये केस हमें इसी बारे में सोचने पर मजबूर कर देता है ये केस हर उम्र के लोगों को जानना बेहत जरूरी है ये एक ऐसा हटकी केस है जिसने मुझे भी अचरच में डाल दिया था ये की बारे में भी हो जाना बेहते है ये के अचरच अचरच भी हो जाना बेहते है अरे बिटा क्या हुआ अरे कोई है क्या अरे बलड़ती ब्योज़ हो रही है अरे क्या हुआ इसको बीचे ये reason अपको घर अपया इसका हुदा अरे फॉर्पोर पटेख कोई सब्सक्राइब करने लिए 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 लगबग 12 लाक रुपए टीफिन में लेके अखेले गुम रही थी और बता भी नहीं है कि इतने पैसे आये कहां से बेडा नाम किया तोमारा और इतने पैसे कहां से आया तो मरे पास देखो दरो मारे लड़की ओमांकर मेला पुलिस नहीं आपके टीम में आये रिवने आपके लड़की मिले एक यूटी बच्ची है ऐसे मिले बहुत सारे बताने रिए किसा आपस लो बेटा आपको मेला पुलिस आए दिना मेला पुलिस आगए बात कोरों सब्सक्राइब आपके लोट के हर बंडल पे अलगलग अलफ़बेट्स लिके है इस्टी जीपी के एस यह कोई पोर्टो नहीं है सर बेटा अब यह बताओ कि इतने सारे पैसे तुमेरे पास कहां से है वो वो सदर में सब पापी पेट का सवाल है पापी पेट क्या पापी पेट सर जो पूछ ने उसका सीधा सीधा जवाब दो कल सो कुछ नहीं खाया ना फिर मैंने घर के सामने टिफिन का दुबा देखा तो मैं उस उठा कर भाग गई मुझे थोड़ना पता था किसमें इतने सारे पैसे हो गए तिफिन का डिबा तो मैं किस घर के आगे मिला था बता सक्ती है वो उस गली के मां ठीक है आंटी के साथ ओर उनको वो गणिए जयो उनको ओंड्यों जाओ जाओ यहां जातों जातने हुए उए फिर मेया त्वाण याद मिला था कौं यहां से अपको टिफिंड मिला था इसलिए रोंग तो याद होगा नापको पूलर यहां सबंगत करम खा कका ब खार्क्त सच में वो टीपिन तुमने किसी के घर के बाहर से उठाया था या जुट बोल रही हो जुबान तो बहुत चलती है उम्र क्या तुम्हारी उम्र मतलब एज 22 साल 22 साल पेटा इससे बड़ा जुट तो कुछ हो ही नहीं सकता कि तुम 22 साल की हो यानि ये भी पक्का है कि वो टीफिन तुमें किसी के घर के बाहर से नहीं मिला था नहीं आंडी वो टीफिन मैंने घर के बाहर से ही लिया था पता नहीं वो घर का गायब हो गया अच्छा घर गायब हो गया या तुम हमें गुमा रही हो मैं आप योगों को नहीं कुमारी हूँ, कुम्त मेरे सखर रहा है अंटी, पूच्चु देहीं कहा है, पूच्पूपलोसी है शगुप्ता ध्यान से इंपोर्टेट है कि राविरा मत देना? अच्छा माडम, मुझे पैसो की जरूरत है, थोड़ा एडवांस मिल जाता तो शगुप्ता मैं पहले ही तुम्हें दो मेने का डवांस दे चुकी हूँ पर माडम मुझे थोड़े और पैसो की जरूरत है मुझे लगता है कि मेरी तनकवा तुम्हारी जरूरते पूरे नहीं कर सकती तुम कई तुम्हे तुम्हे दूसरा काम दिलवा दू बहाँ तुम्हे रोज के दो हजार मिल जाएंगे रोज के दो हजार? मैंडम इतने पैसों से तो मेरी सारी प्रॉब्लम खतम हो जाए पर काम क्या है एक सिकेन बताते हुआ तुम थोड़ा अपने बाल वाल टीक करो थोड़ा स्माइल आया अंदिर कितने लक्यों आमा ढूलने गईते खाना मिल गए पैसे पेट भर गया न तुम्हारा अब बताओ इतने पैसे कहां से है तुम्हारे पास एक काम करता है हम उन पैसों का अधा हदा बात लेते हैं इसमापकी भी टंचन कथा और मेरी भी बहुत चलाग बन रही हो देखो जब तक तुम नहीं बताओगे कि ये पैसे तुम्हारे पासे को बड़ा तुम्हारे फास हाथ कर दो कर दो कर दो सर वो बच्ची पिछले कई घंटों से में गुमा रही है लेडी कॉंस्टिबल को ब्राइव ओफर करके बोल रही थी कि पैसा आपस में बांट लेते हैं दिखने में 12-3 साल भी लग रही है लेकिन बोडी एक लुसको में 22 साल किये और बार-बार भागने के कोशिच भी कर रही है सर मुझे इस बच्ची के रंगण ठीग निए लग रहे सर माल लिया यह टिफिन उस लड़की को उस घर के बाहर मिला तो फिर हो सकता है कि यह टिफिन उस घर वाले का हो या फिर किसीskyafnese service वाले या जो नगर के बाहर रखा. Vgrass service वाले मादे पैसा कुछ डिलिवर करें भी? GPPH. हो सकता है कि इस Gaza कोड़ि पर यह पैसा हवाला को. यह भी हो सकता है यह पैसा ayudar एंटी social activity में इस्तेमाल हो ने ह। हम इस लाझए इंड ले सकते है। बच्ची सवक्त पाई? बताओ बटा, कहां से आई हो? डरो मत, बोलो परेशाली जी आउसका आउसका कुछ बताया बच्ची ने अपने बारे में? नहीं सर, कुछ भी नहीं बता रहे बस एक ही बात बोले जारी जैस गर से टीफीन उठाया था बखेड़ी बोफूल गई है चलो, कोई बात नहीं बच्ची ने बोल गई होगे पर बच्चा आपको अपना नाम तो होगा क्या नाम आपका? मिरा नाम आदिल है क्ये देखो, आदिल खान आप अपना नाम नहीं बताएंगे मैं मेनियो अब आप मुझे यहां से जाने देगे? हाँ, बिल्कुल जाने देगे कहां जाने आपको? बताओ, अगर कहां आपका? नहीं बताओ अच्छा आपको अपने ममी बपा का नाम तो याद होगा कहां रहते हैंगा अब हमें बताएंगे हम आपको लिए लिए लेकर जाएंगे अब बताओ शान देगे शान देगे इसको लिए जान दाख इससरो कोई ने डाटेगे जो रशालीजी इस बच्ची में सब कुछ टेक नहीं बच्चे की फोराउं पे निडिल्स के निशान तो उसकता है ऐसे कोई बिमारी हो और इस टाइलाज दो इसका मेडिकल चेकप को रगाई है जी सर सर देखने में तो बच्ची अच्छे खांदन भी लग रही है लेकिन अपने घर परवार के वारे में बता क्यों ने रही है ये समझ में नहीं आरा है शायद बच्ची मिसिंग हो वच रहे मोटली की के वारे में कुछ बता चलेए वो कि ता? हेलो? तब उन दो बच्छों के लाशिया हम लिए पर बॉड़ी के निशान देके लग रहा है कि काफी बुरी तो उसे पीटा गहा है जले के लिशान देके लगता है कि किसी तेज़ धारदर चाकू से काटेगे दोनों के गले काटेगे और दोनों के बॉड़ी से जितने सकने उसे इसर्फसे गराउंपर काफी खुना जाए एकने ग्राउंद एकदम सुखा है अज़ दोनों को पहले कहीं और मारा गया और यहां लाकर बोडिस सिर्फ नमकी गई अज़ बोडिस को पोस्माट उगली भी जो आप अज़ अज़ भी बड़ दे राकी काय का एक अपी बड़ दे या चेर में फूटी कोड़ी नहीं और तुम अरे इस सब चूड़ो यह सब क्या लेकिया यह राशन चल ला अच्छा सा डिनर बनाते है वर्टी का मैडम पैसा दे दी का तुमको हां तभी तो यह सब लेके आप आये हैं लेकिन बहुत लेट हो गया तुम थीका अरे बोलो ना कहाती तुम वर्टी का मैडम ने नया काम दिलवाय तो अजमा पहला दिन था इसले लेट हो गया अच्छा इस अब छोड़ो जब तुम्हारा बड़्दे गिफ्ट अच्छा है ना अच्छा है पर यह फोन तो बहुत महेंगा लग रहा है मतलब वर्टी का मै इसा तो एडवंस नहीं दी होगी तुमकों वो उन्होंने अलग सी दिया है हम थोड़ा थोड़ा करके साल्डी से कटवा देंगी अच्छा है इस अब छोड़ो चलो बच्दे चलिबरेट करते हैं आजो सुरी मैं तो मजाग कर रही थी वैसे भी मैं दढ़ती नहीं अच्छा भूक लगी होगी ना फ्रूट्स काओगी अरे शर्माव मत ये बताओ ओरेंज खाओगी एपल एपल काट देते हो वैसे तुमने मेरा नाम तो पूचा ही नहीं नहीं बता देते हो मेरा नाम दिंपी ह अर्मा चुन्वन चुन्वन लेकिन पुलिस को तो तुमने अपना नाम मीनी बताया था मैं मैं मेरे तोदो नाम है मेनी भी और चुन्वन डेता बच्ची का मेडिकल करवाया उसके ब्लड में सेडिटिवस के ट्रेसे मिलें अच्छी की बाजू पे सिरिंग के निशान थे अब तो बच्ची को जबरदस्ती मिशीले इंजेक्शन लगाए जा रहे थे दबस्ती उस बच्ची की शनाक तो ही नहीं सर्थ उस बच्ची से जूड़ी कोई भी मिसिंग अप्रेंड है और नहीं स्कूल से नहीं होस्पिडल से ऐसी को इंफॉर्मिशन मिली है जिससे पता चल से कि मीनी के घर वाले कौन है अभी तो यह भी कंफर्म नहीं है कि उस बच्ची का ना मीनी है या कुछ हो चाल केर से फोन आए तो बता रहे है कि बच्ची बोल ली है कि उसका नाम चुन्मन भी है सर जिन तो बच्चों के लाशों में मिली थी उनसे जुड़ी भी कोई भी मिसिंग कम्लें नहीं मिल रही और क्राइम सीन के आसपास के सारे CCTV हमने चेक कर लिये पर उनकी पैसां का कोई क्लू नहीं मिल रहा तो चांट का दारा बढ़ा हो उन दोनों बच्चों के पोस्ट मॉडम रिपोर्ट का क्या स्टेटर से आज रात कोई अकल तो बात अगा जाएगी ए लड़की इधरा आप भूख लगी है तो वेटा एक काम करो इधर बरतन रख्या ना उनको धोदो फेर में तुम्हें बिस्किट और ये ब्रेट खिलाऊंगा ठीक है चाओ हरे मटा तुमको तुम तुम बरतन भी साफ करना नहीं आता दिखाओ तुम मैंना तुमको पढ़िया से दुनत सिखा देता हूं क्या करते हैं ये गलाष भी या रखते हैं और दुमका ये ये तुमको पानमस आशा मिना हूना ना के लिकर से चुटें सर, यह उन दोनों बच्चों की पोस्ट मोडम रिपोर्ट, इनके में लाश मिली थी, उन दोनों बच्चों को बुरी तरह से पीटा गया था सर, मौत एक्सेसी ब्लीडिंग की वज़े से हुई, किसी धार-धार छीज से उन दोनों का गला काटा गया, बच्चों के क्यों सब्सक्राइब करते हैं, नहीं सर्, है कौन मैं आप अपस बिन किनेकट, यह भी मुम्किन है, कि अन दोनों बच्चों के बलड में, असी सेडियेटिव के ट्रेसे मेले घिंए, जो में चुनमन के बले था तो हो सकता है यह दोनों बच्चे और चुनमन हापस में कनेक्टर हो यह भी मुम्कन है कि चुनमन इन दोनों बच्चे को जानती है बोलो बच्चा क्या आप इन दोनों बच्चे को जानती है नहीं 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 जानती हूँ जब बच्चा हमें पता चला है, क्या आपको इंजेक्शिन लगा जाते हैं? अब ना दीका गरमाद बहलो ये इंजेक्शिन आपको क्यों लगा जाते हैं? कौन लगा था? बहलो चेरा साब बता रहा है कि उसे सेडिटेव जबरतस्टी दीन जा रही है और यह बच्छी उन डोनों बच्चों को जानती हैँ आपनी कुछ बता नहीं रहे है सुपस्ट को इस अपनी डोशी के ओरrat is लीडियोन का कंवार रही है नैशनल क्राम रिकॉर्ड वीरो का डाटा चक करो और इन बच्चों के तस्वीर है अफ़ारों में चपो इन तीनों बच्चों में से इस बच्चे की इंफॉर्मिशन में लिया साथ दो साल पहले तक ये बच्चा अनाधाल में था दो साल पहले इसको एड़ॉप्ट किया गया अनाधाले के रिकॉर्ड में इसका नाम अनमूल है अड़प्ट किसने किया ये संजीव और इसने अगरगने लेकिन चौकाने वाली बात यह है कि जब मैंने इन दोनों के डॉकुमेंट्स क्रॉफ चेक किये तो पता जला कि वो तो फ़र्जी है फ़र्जी ड़कुमेंट्स जी हाँ साल है कि इस काफल ने इस बच्चे को फ़ झाल बढ़्यार है दो माइनर बच्चों का मर्डर 14 साल की चुन्मुन से बरामत किये गए 12 लाख नोटों की गड़ियों पर लिखे कोर्स का राज बच्चों का फेक एडॉप्शन इस चाइल्ड केर सेंटर में बड़े ही बेक आफिस से किया गया चुन्मुन का अपारए एक के बाद एक इस केस में कई नए राज, नए समहिकरंड नजर आ रहा है इस केस को लेकर पुलीस कोई पुक्ता थियरी नहीं बना पा रही है ये केस est question mark से भरता जा रहा है लग रहा है कि पुलीस के investigation को full stop से लग गया है पुलीस की मश्यक्यत जा रही है लेकिन इस केस को अन्जाम तक पहुचा पाना आसान नजर नहीं आ रहा हूँ राकेश प्लीज, प्लीज मेरी बात समझने की कोश़च करो राकेश मैं तुम्हारी सच्चा ही अपने आखों से देख चुका हूँ राकेश, यह तब मैंने हमारी जरूरते पूरी कड निगले किया है मैं आज तक अपने आपको किसी को भी शुट ना और कुछ हो ही नहीं सता क्योंकि तुम बहुत अच्छे से जानती हो कि तुम्हारा पास क्या है और तुम्हारी हथे कट क्या है मैंने ना, बहुत बड़ी गल्ती कर दी, तुम पे बरुसा कर दी नहीं राकेश, राकेश मेने बात समझने की कोशेश करो राकेश प्लीज राकेश सर मैंने बच्चों के एडॉप्शन से जोड़ा पूरा डेटा निकाला अपने डिस्टेक में पिछले दो साल में, तक्रीबन 85 बच्चों को अलग-अलग अना थाले और NGO से एडॉप्ट किया गया लेकिन सर, इन 85 बच्चों में से ये चार बच्चे ऐसे हैं जिनको अनमूल की तरह फरजी डॉक्उमेंट से एडॉप्ट किया दिए जिनको अनमूल के साथ जो बच्ची की इलाश मिली थी, उसकी को इंफरमेशन? नई जार, विलाल तो खुछ भी नहीं सर, एक काम की CCTV फुटेज में लेगी चलो बेटा, उटो, खाना खालो, उटा उसको, ये बेटा, उट, खाना खालो चलो बेटा, लो, खाना कालो पानी दाओ? पानी दाओ, पानी दाओ सर, इस CCTV फुटेज उसी राट किये, जिसराथ चुन्गन उननती चाइल्ड के सेंटर सा गायव वेती ओना, ये दोनों वही हैं, जिन्होंने चुन्गन को किन्नैप किया सर, याद में बिल्कुल वैसे ही लग रहा है, जिसने अनमोल को परजी डोकुमेंट से अड़ोप किया था तो मतलब अनमोल परचुन्मन आपस में कनेक्टेड हैं, पक्का, इसी कपल ने इन चारो बच्चों को भी परजी डोकुमेंट से अड़ोप किया था तो मतलब मुम्किन है कि ये सारे बच्ची आपस में कनेक्टेड हैं, ये कोई बड़ा गैंग हो सकते हैं अगर ये कोई बड़ा गैंग है तो इनका मकसद क्या है बच्चों को अड़क्ट करके ये करते के हैं, हुमन ट्राफिकिकिंग, बैगिंग माफिय, ये फिर कुछ ऐ सर इन चारह एड़क्टेड बच्चों में से इस बच्चे के बारे में इंफोर्मिशन मिली, ये उमेश है, तीन महीन पहले दर्शम्राग पुलिस को इस बच्ची की लाज मिले थी, और इसके ब्लड में भी उसी तरह की सरड़ेटिव मिले थी, जिस तरह के सरड़ेटिव अनमोल, और अनमोल के साथ जिस बच्ची ग्लाज मिली थी, उसके ब्लड में मिले थे, सर, चुन्दमन को किट्नेप करने वाले दूसरे आदमी की पहचाम का पता चल लिया है, सर, ये एक हिस्ट्री शीटर है, इनामुल शीख, दूद, परेब, डकेथी, कई मामें दर्ज इस इनामुल के तस्वीर सब जगा सर्क्रेट करवा, ये इनामुल और इसका साथ ही, मुझे किसी भी सूरत में लाकप में चाहिए, सर. शंकर, अब नटिके की दिरे? अरे, मैं बात्तुर में गयाता, बात्ये, चल, चल, चल. अजय हैंगे, तुनाई आपे शुट्चा, इनने उनको दुषी दात्ती राखिए, जात्यू. अब दूसरे नटिके का? अब दूसरे नटिके का? क्या है? क्या हो आपता। और लड़की में बिली हुता है. पर जब चुन्मुन की फोटो एक नि्जॉस पेपर में पबलिश होई थी, तो जारकन चायबाश सुक्षा अजाने इन चार्जने में कॉंटेक्ट किया था. क्योंकि चुन्मुन की शकल आसिमा नाम की गड़की से हूब हूँ मिलती है और उनके ठाने में आसिमा की missing component फाइल हुई थी साथ और सब तक्रीबन डेर साल पहले आसिमा के साथ उसकी बड़ी बेहन शगुपता भी missing हुई थी यह शगुपता की फोटो अलो अब इस बच्ची का असली नाम आसिमा है अपना नाम चुन्मुन में ने यह सब क्यों बता रहे थी यह जाना जरूरी है करे यह आखर डेर साल पहले इस बच्ची के साथ क्या गुए है इसकी बढ़न शगुफता हो कहा हुपता है असिमा असिमा कवह चली गई आसिमा तब कड़ते हैं दिफ इसमें पानी में ऐसा मिलाओने है ठीट एस सब टेहरे क्या कर रहे थे मेरी बहन के साथ अरे, हम क्यास कर रहे हैं, हम तो बस रो बस, मेरी बहन से दूर है, अगर आज की बाद उसे चुवा ना किती पर मना क्या आम बताये का, इक बाद में समझ नहीं आता है दीदी, आज मेरा बद्दे और आकेशी जो दें जे गर पे नहीं आए, काहा है वो? बेटा, वो आजाएंगे अच्छा रोक, मैं तुझे कुछ पैसे दे देती हूँ, स्कूल में ना, बच्चों को टॉफी बाट देना और जो भी पैसे बचेंगे, उससे जो खरीदना होगा, खरीद लेना ये ले उस पेटी में कुछ पैसे पड़े हुए हैं, जब भी जरुवत होगी ले लेना क्या परता, तुझे कब जरुवत पर जाए? अब हमेशा मेरे बरोसे थोड़ी रहेगी देदी, आप ऐसा क्यो बोर रहे हो? मैं आपके बेना नहीं रह सकती देदी, आपके तेरे बेना नहीं रह सकती बेटा देदी, देदी जीटी, पुए पुए पूण आणडी, आणडी आणडी आणडी, आणडी, आपने मरे देदी को देखा क्या? पुए लड़की को हेविस एडिटीवस दिये गए थे, इसलिए वहहंशी की हालत में है बची जैसी होश में आती, मुझे आपकेट करो यह बच्ची हमें क्रिमिनस्क्री को लीड जा सकती है अभी ऐसा बहुत कुछ है जो बच्ची से जाना जरूरी है सरम तो डेड़ साल से अपनी बच्ची को देखने के लिए तरस रहे थे हमारी बेटी आसिमा अगर आपको मिल गई है तो शगुपता कहा है देखे अभी हम कूरे यकिन के साथ नहीं कह सकते जो बच्ची हमें मिली है वो आसिमा ही है या नहीं आप कहने क्या चाहते हैं सर देखे बच्ची अपना नाम अलग अलग बता रही है पहले इसने अपना नाम मीनी बताया, फिर अपना नाम चुनमन बताया, ये लड़की की तस्वीर है, अब देखें। ये तो हमारी बेटी आस्मा ही है सर्, कहां है ये? फिलाल ही हॉस्पिटल में, इसे काफी लंबे अरसे से निशीली दवाई ये दी जा रहे हैं। नशीली दवाई? डेट साल पहले, एक्चुली क्या हुआ था? आप आमें तफसील से बताएंगे? तो निखा करेगी इस मुर में और वो उससे, नाकिश से! आप कुछ नी जानता हो इसके बारे में! आप कुछ दिनों के बाद हम दोनों किसी काम से भार गये हैं। और शाम को जब घर वापस लोटे तो हमने दखा किए वो दोनों गर पर नहीं थी। सर्म दोनों ने बहुत जोड़ना लिकिन वो दोनों कहीं नहीं मिली। सर्म हमें हासी मत्तक ले चले हैं। सरम उससे जानना चाहते हैं कि शगुफता का था अंकल एक फ्रूट देदो ना दो दिन से बूगियो चलाएट अंकल पकड़ लेंगे और मैंने तेरी मदद की और तू मुझे ही दक्का दे रही है सारी इंग्लिश मेडियम वाली तो फिर चोरी क्यों की ढूक लगेती तुझे घर पर कोई खाना नहीं देता मेरा कोई नहीं है नहीं कर रहे है एक काम करेगी वहाँ पर तुझे खाना भी मिलेगा और रहने को भी यह अनमोल तुम्हें बहुत साही जगे लाया है यहाँ तुम्हें कोई परेशान नहीं करेगा आराम से रहे हैं अंकर ने बताया नहीं काम क्या करना होगा अरे कुछ नहीं करना बस कुछ टीफिन के डबबे इदर उदर करने हो गया काम अशिमा क्यों अशिमा बिटन के अशिया थे दूर रिम्चे जब कोई पर देगे अशिमा गवरामा कि अशिमा किरेगे अशिमा बिटन हम सब तीक कर देंगे श्रगवता का है एक बच्ची जो धेर साल से दर-बदर की ठोकरे खा रही थी वो अपने माता-पिता के साय से भी दूर भाग रही थी वो सिर्फ उनसे नाराज थी या फिर उसके मन में कोई नफरत भरी होई थी एक 14 साल की बच्ची क्यों अपने माता-पिता को गंदा कह रही थी इसका राज पता करने के लिए चाइल काउंसलर की मदद ली गई असिमा और चुन्मुन का रवया जितना रहस्माई था उतना ही रहस्माई था उसकी बेहन शगुफता और उसके जीजा राकेश का गायब होना अनमोल और एक बच्ची की हत्या का राज अभी ज्यों का त्यों था शंकर और इनामुल अभी पुलिस की पहुंच से दूर थे लेकिन असिमा और चुन्मुन की कहानी अब अदालत तक पहुँच चुकी थी जहां कई चौका देने वाले पहलों की सुनभाई होने जा रही थी माई लॉर्ड जो माबाब अपनी दोनों बेटियों को देखने के लिए काफी समय से तरस रहा है उनमें से एक बेटी उन्हें डेट साथ के बाद मिलती है और वो भी उनकी नहीं हो पाती अपने माबाब को देखकर वो चीक ने चिलाने लगती क्योंकि उससे ऐसा करने के लिए उकसाया गया है वो बच्ची तो माइनर है सर इसलिए मैं आपसे दर्ख्वास करूँगी कि उसके कस्टडी उसके माबाब को दी जाए और इस केस को मिलोड, मिलोड, बच्ची के पेरेंट्स को उसके कस्टडी देने का कोई सवाली पैदा नहीं होती है क्योंकि बच्ची जो भी कह रही है, बिल्कुल सफस्ट और साफ है मैं यह कहना चाहूँगा मिलॉड कि बच्ची को कोट के सामने अपनी बात रखने का एक मौका दिया जाए पॉर्मिशन ग्रांट के आप एक हम सब को बताईए कि आपके पापा यूसूफ एमद वो कैसे हैं? जिए तो आपने देखा कि आपके पापा आपकी बड़ी बहन के साथ गलत कर रहे थे फिर क्या हुआ? हम दो बददद सिर्फ गेम खेल रहे थे, ख़गा तो जी एक अच्छी लगत अगेम खेल ले वह केलें? पिर उस दिन के बाद फिर से आपके पापा ने आपके साथ आप के साथ यह जो हो रहा था इसके बारे में आपने अपनी ममी को बताया था पाप पापा वो ओख अपा मामी एजाज देखा बचालो मा माँ! तो बेटा, इसलिए आप और आपकी देहन उस घर से भाग गए तो, है न? अब्जेक्शन माइड़ा, प्रोसेक्यूटर जबदस्ती गवाह से अपना बयान बुलवा रहे है सस्टेंग अगर आपकी इजासत हो, तो मैं आशिमा से कुछ पूछना चाहती हूँ ओके बेटा, आपके बड़ी बेहन का है? मुझे नहीं मालूप, वो कहां चले गई और राकेश? सर, उस लड़के राकेश ने हमारी दोनों बेटियों को उनसे दूद कर दिया वरना आप खुद ही सोचिए कि क्या कोई माँ आपनी बच्चियों के साथ ऐसा कर सकती है? माई लॉड, यह उस बच्ची की मेडिकल रिपोर्ट है उस बच्ची का ये कहना है कि लगातार उसके साथ रेप किया गया है लेकिन इस मेडिकल रिपोर्ट से ये कहीं साबित नहीं हो रहा है कि उसके साथ रेप हुआ माई लॉड, इस बच्ची की बया की पुष्टी करने वाली उसकी बड़ी बैहन अब भी मिसिंग है और पुलिस की रिपोर्ट में ये सामने आया है कि इस बच्ची को ब्लड बैंक मार्केटिंग द्वारा लगाता नशे के इंजेक्शन दिये जा रहे थे और पुलिस की कस्टडी में आने के बावजूद भी उसने कई बार पुलिस को गुमरा करने की कोशिश की माई लॉट ऐसे मैं उस लड़की के बाया को ऑथेंटिक हैराना खोट की भूल होगी मुझे सा लगता है कि शायद राकेश या फिर ब्लड ब्लैक मार्केटिंग वाला इनमुल और उसके साथ ही यह सब मिलकर इस बच्ची को डरा रहे थे धमका रहे थे और शायद इसी लिए वो अपने पिता के खिलाफ इस तरह के बया दे रही है रेप एलिगेशन के साथ साथ इस केस का बहुत बड़ा पहलू ब्लड ब्लैक मार्केटिंग से भी जुड़ा हुआ है जिसका पहिमणा बहुत बड़ा हो सकता है ये कोर्पूलिस को आदेश करती है कि वो इनामूल और राकेश को जल सजल एरेस्ट करे और बागी केस की कड़ियों को जोड़ने के लिए शगुकता और राकेश का मिलना बिहद जरूरी कोट राकेश और शगुपता को ढूनने का भी ओर्डर देती है अगली सुनाई तक कोट एडजन किया जाता है सर क्या लगता है अखो राकेश इस किस का सबसे वड़ा मौरा है अब अगर गायब है सो इसके पीछे कोई न कोई काने तो जरूर हो लेकिन जब तक शगुफता मिल नहीं जाती है यह साबित करना वाके मुश्किल होगा कर यूसफ शगुफता और आसी महादोनों का रेप करता था और अगर सर खब्रियों साइनामल और शंकर करटे की टिप में लिए है वो दोनों अशुपनगर एरिया में है पुम लोगोने चुफमन को लेकिनेप किया था तउन टेंतों वेजाल की अपसले पिछले छही महीं जानती है वाट! कॉन बहन साथ? हम किसी बहन को नहीं जानती हो जाता हूं? क्या तुम इन दोनों को जानती हो? जाए सुर्ण मैं नहीं जानती हूं चुन्मन हमारे साथ पिछले छे मैलों सो थी और उसने में कभी पताया निकि उसकी कोई बहन भी है तुम जिसको चुन्मन कह रही हो ना उसका असली नम आसिमा है क्या तुम जानती है असबाको? नहीं सर चुन्मन है तो कभी नहीं बताया उसको तो अन्मोल लेकर आया था अन्मोल? यह अन्मोल? जे तुम इसको जानती हो क्या? यह सेता थी तुम्हें लोग बच्चों को फजी डॉकुमेंट से अड़प कर रहे थे और फिर उने सेड़े टीप देज देज दे थे करते क्या थे तुम लोग बच्चों के साथ हम सब का खून निकाला जाता बच्चों का खून क्यों सर्थ शंकर और रिना मों बोलती थे अच्चों के खून से बुड़े लोग भी जावार मुचाते हैं अब से चला था है सावां काफी टाइम से एदंदा कर रहे थे सावां तुमारे गिरोह में और कॉन कॉन शामिल है सब कुछ हमी संभालते हैं और कभी अगर जरुवत लगती ही तो कुछ डॉक्टर्स को बला दे चौनमन के पास हमें एक टिफिन मिला था जिसमें बहुत सारे नोटों की गड़िया थी और उन गड़ियों पे एटपी जीपी आरकी ऐसा बहुत कुछ लिखावा था वसब क्या है तो जिसको भी खुम चड़ता था उसका पेमेंट होता था कोई हम पिशख न गरे इसलिए अम लोग बच्चों को बच्चे पेमेंट लानी के लिए नोटों के गड़िपे जो एक शब होदा था उसमें क्लाइंट का पहला माम और सर्मने मुस्ताश्पर लिखे लिखे अनमॉल और जेवा को किमारा क्लाइंट का पैसा लेके भाग रेते सार्म चैन्म पैसा के लिए कम लोग मासों बच्चों को इस जंदगी से खेलते सब्सक्राइफ चैन्म सीगवें साधा एपिज्दे खेलती लिखेलना सर्, शागुफतार राकेश के निए कुछ पता नहीं चरा लेकिन राकेश का एक दोस्त भुशार उसके बारे में एक खबर मिली है कशी खबर तर्म सार्ष ये वीशाल एक गरी परिवार से है मैं तो दस मिने पहले आखरी बार देखा था राकेश को उसी दरहां यूसफ ने तेरे अकाउट में अपे डलवाई था क्यों? शागुपता, आस्मा और राकेश के शेर छोड़ने के बाद यूसफ अंकल उन्हें ढूंडते हो मेरे घर आये थे और मुझे धंकी भी दे थी, क्योंकि वो चानते थे कि मैं ही राकेश के सबसे करीबी दोस्त हूँ पर जब मैंने उन्हें कहा कि मुझे नहीं पता कि वो दोने खाएं उन्होंने मुझे पैसो का लालस दिया पर जब भी तुम्हे राकेश कॉंटेक करे तो मुझे बताना फिर दस मूँ में पेले आँ, ओके उस दिन जब राकेश का कॉल आया तो मुझे पैसो का लाला चा गया फिर मैंने ये सब यूसफ अंकल को कॉल करके राकेश के बारे में सब बता दिया अज़ा राकिष आजा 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 यार मैं सोच भी नहीं सकता था कि शगुपता मुझे दोखा देगी वे एक न्यूड राकिष। वोल शगुपता राशीमा का है? राकिष। उसके बाद उन दोनों के साथ क्या हुआ मैंने जानता साथ विशाल ने हमें तुमारे शोहर यूसफ के बारे में सब कुछ बता दी अब तुमारी बारी तै कर लो सच बोलना या जूट लेकिन अगर जूट बोलना तो जितनी सजा तुम्हारे शोहर यूसफ को होगी उतनी ही तुमें भी होगी तो सोच लो अदालत में जूट बोलोगी या सच किभूल को होगी सर मैं मुंबई से पली बढ़ी हूँ लेकिन मेरे माबापने एक छोटे से कस्पे में यूसफ के पल्ले मुझे बान दिया मैं हमिशा से एक उची लाइफस्टाइल जीना चाहती थी और इधर मेरे बच्चे बड़े हो रहे थी लेकिन मैंने कभी भी उनकी परवरिश पर दिहान नहीं दिया एक दिन जब शुकुफता ने मुझे पताया कि यूसफ उसके साथ क्या करता है तो मेरे होश ओड़ गए यूसफ इतना नीचे गिर गए तो अपनी बेटी को भी नहीं बख्षा अरे कैसे बाप हो तुम शरम नहीं आई तुमे ये जादे ग्यानमत दे और वैसे भी तुम तो मेरे पास आती हो नहीं और बहार कितने मर्दों के साथ संबंद है सब्मा लोगा मुझे जब मैं तुझे नहीं रोकता तो तू कोन होती है मुझे रोकना वाली मैं अपनी आजादी नहीं खोना चाहती थी इसलिए मैंने यूसुफ के साथ सौधा कर लिया और अपनी बेटी की तकलीफों को नजर अंदास कर दिया तो तो शगुफता और राकेश के साथ यूसुफ ने क्या किया? यह तो जानती होंगे ना विशाल की मदद से यूसुफने राकेश का पता लगवाय और फिर राकेश को बहुत पारा राकेश ने शगुफता के बारे में पताया और उसके बाद यूसुफ लखनौ पहुचे और वहां से पगड़कर शुगुता को चाय बासा ले आए तो किस्मत थी कि मेरी छोड़ी मेटी वहां नहीं थी लेकिन शुगुता हुगुता अब ही में नहीं सुद्री ना तो है आज सुधार दुगुता उसे बाचने के कोशिश कर रही थी ना अब बाच्चे प्रशने कई कर दुद्रा तो है हैं एक हम सुद्रा चाय भाचने के का वीकुता भाच्वन प्रशने के दूब कर दूब में का प्रसुपुता ये एक ऐसा अपराद है जो एक साल पहले तक किसी के रजर्बे नहीं आया। अगर असीमा उन पैसों के साथ पुलीस को नहीं मिलती तो शायद सालों तक ये ऐसे ही छिपा रहता। वनी, असीमा, अनमोल, धेभा और जूली सबेद कई बच्चे जिस अपराद का शिकार हुए उसका पैवना भी बड़ा था। इस अपराद में कई बड़े नाम आज भी सामने आ रहे हैं। इस अपराद में ऐसे मित को बिल किया गया जिसमें बच्चों के खून से बुड़ों को लबे समय तक जवान रखा जा सकता है। जिसे एक ऐसे रैकेट को जम दिया जिसमें गरीब और मासूम बच्चों की सेहत को ताक पे रख दिया गया। ये आज के दौर की कड़वी सचाई है कि हमारे बच्चे आज मरती हुई इंसानियत में पल रहे हैं। और जब बच्चे अपने करीबियों और अपने माता-पिता की हिंसा का शिकार बनते हैं तो उनकी दुनिया वही खत्म हो जाती है। हमें बच्चों की मासूमियत को बचाना होगा और ये तभी संभव हो पाएगा जब हमारे अंदर का बच्चपन जिन्दा रह पाएगा। हमें बच्चों को एक स्वस्त और आशावादी जीवन देना होगा, तभी मानवता को बचाया जासे होगा। अब मैं आनूप सोनी आपसे विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ और उस पर हमारे एक्सपर्ट की विशलेशन के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें सतर्क रहें सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल सतर्क जैहन